Hello and welcome to online Adda for study one for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में, लेकिन उससे पहले आपके और आपके परिवार को online Adda for study YouTube channel की पूरी टीम की तरफ से हैप्पी दशहरा, विजयदशमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है कि आपकी जो बेरोजगारी है, जो परेशानी है, वो आने वाली विजयदशमी पर भी आपको विजय उससे पहले ही मिल जाए, जिससे कि जो त्योहारों की रंगत है वो आप सभी के जीवन में वापस आए। इन्हीं ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ में हैप्पी दशहरा। बढ़ते हैं आगे। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है कोचिंग संस्थानों पर नोटिस और जुर्माने को लेकर। उत्तर प्रदेश में सत्ताईस हज़ार पदों पर नई शिक्षक भर्ती, साथ ही साथ यूपी टीजीटी पीजीटी को लेकर अगर बात की जाए पदों की संख्या तो बढ़ गई है, जिसमें टीजीटी के लिए बीस हज़ार चार सौ पिचासी और पीजीटी के लिए चार हज़ार तीन सौ चौरासी। लेकिन आगे बात करेंगे, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। चलिए सबसे पहले मुद्दे पे आ जाते हैं और पहला मुद्दा देखने के लिए मिलता है, भ्रामक दावे करने वाले बीस कोचिंग संस्थानों को नोटिस भेजा है और पाँच पर जुर्माना लगा दिया गया है। असल में यहाँ पे जो जानकारी आपको देखने के लिए मिली है वो पच्चीस कोचिंग संस्थानों के बारे में है, जिसमें ज़्यादातर जो कोचिंग आपको देखने के लिए मिलती हैं वो यहाँ पे आप सभी के सामने, जैसे कि Rao IAS study circle Chahal पर एक एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने भ्रामक दावे, अनुचित कारोबार प्रथाओं के लिए राव आईएएस, इसके अलावा स्टडी सर्कल, इकाला आईएएस, चहल अकादमी और आईएएस बाबा एक एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। सीसीपीए के जांच के दायरे में बीस आईएएस कोचिंग सेंटर जिन्हें नोटिस भेजे गए हैं, जिनके नाम यहाँ नीचे लिखे हुए हैं, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं। अब यहाँ पे मुद्दा क्या है वो आप सभी के सामने नीचे देखने के लिए मिलेगा कि जैसे ही आईएएस परीक्षा का परिणाम जारी होता है या किसी भी परीक्षा का परिणाम जारी होता है, सबसे पहले दावे कर दिए जाते हैं कि भाई हमारी कोचिंग के माध्यम से सबसे ज़्यादा सिलेक्शन किए गए हैं, फर्स्ट रैंक देखने के लिए मिली है और अलग-अलग प्रकार के दावे देखने के लिए मिलते हैं। इसको लेकर अब यहाँ पर एक्शन लिया गया है, क्योंकि हर एक कोचिंग संस्थान में आप सभी ने देखा होगा वो फर्स्ट रैंक लगाकर लिख देते हैं और उसके बाद में इस प्रकार के दावे कोचिंग संस्थानों के माध्यम से जब किए जाते हैं तो छात्र इन्फ्लुएंस होकर उनकी तरफ और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिससे कि उनका कारोबार बढ़ता है। जिसके बारे में लिखा हुआ है अट्ठावन हज़ार करोड़ की इंडस्ट्री है जिसकी सिर्फ और सिर्फ कोचिंग की बात की जा रही है। लेकिन मुद्दे की बात ये नहीं है, मुद्दा ये है कि यहाँ पे बार-बार फर्जी दावे किए जाते हैं कि हमारी कोचिंग ने सबसे ज़्यादा फर्स्ट रैंक वाला और भी अलग-अलग प्रकार के दावे जो आपने देखे ही हैं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। इसी बात को लेकर अब सरकार ने एक्शन लिया है और इसके बाद आगे की कार्रवाई शुरू हो गई है। फिलहाल मुद्दे पे आ जाते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है यूपी में सत्ताईस हज़ार पदों पर नई भर, नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन, साथ ही साथ टीजीटी पीजीटी को लेकर, जिसमें बताया गया है कि टीजीटी पीजीटी के अंदर पदों की संख्या तो बढ़ गई है, जिसमें टीजीटी के लिए बीस हज़ार चार सौ पिचासी पद हैं, लेकिन पीजीटी के लिए चार सौ चौरासी पद हैं। लेकिन आगे क्या होगा उसको लेकर जानकारी यहाँ पर दी गई है। जैसा कि आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय और महाविद्यालयों में टीचर्स के सेवानिवृत्त होने के रिक्त पदों की संख्या लगातार बढ़ रही है और दूसरी ओर पुरानी भर्तियाँ जहाँ की तहाँ वहीं अटकी हुई हैं। टीचर्स की संख्या कम होने के कारण अब ऐसे में सत्र से शिक्षण प्रशिक्षण जो कहीं ना कहीं पठन पाठन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड 2022 में सहायक अध्यापक के लिए चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। इनमें टीजीटी के लिए 3,313 पद निकाले गए थे और पीजीटी के लिए 850 पद शामिल हैं। इस भर्ती के लिए अगस्त 2022 में ONLINE आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और कंप्लीट भी कर ली गई है, लेकिन भर्ती की जो परीक्षा है वो अभी तक आयोजित नहीं हुई है। इसी को लेकर नीचे लिखा हुआ है, इसके लिए साल भर से नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन का इंतजार है। वर्तमान में सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में बीस हज़ार चार सौ पिचासी जो पद हैं वो टीजीटी के खाली हैं और अगर बात की जाए प्रवक्ता के बारे में तो उनके जो पदों की संख्या है वो चार हज़ार तीन सौ चौरासी पद खाली हैं। हजारों की संख्या में रिक्त पद होने के बावजूद भी पड़े हुए हैं। पुरानी भर्तियाँ अभी तक शुरू नहीं हो सकी हैं। यही हाल प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों का भी है। अशासकीय जो महाविद्यालय हैं उनके अंदर एक हज़ार सत्रह पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। इस भर्ती के लिए ONLINE आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी है। जून 2023 में प्रदेश भर में सैकड़ों की संख्या में जो टीचर्स हैं वो रिटायर हो गए, बड़ी संख्या में असिस्टेंट प्रोफेसर पद भी खाली हो गए हैं। इसके बावजूद नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के इंतजार में असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर निकाली गई पुरानी भर्ती अभी भी शुरू नहीं हो सकी है। इसके अलावा राजकीय इंटर कॉलेजों की अगर बात की जाए शिक्षक भर्ती को लेकर तो उसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाती है कि जो सहायक अध्यापकों के लिए 19,300 पद स्वीकृत हैं, जिनमें से 6,365 जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। और अधियाचन साल भर पहले मांगा गया था उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से, लेकिन समकक्ष योग्यता विवाद के चलते इस भर्ती का विज्ञापन भी जारी नहीं हुआ। प्रतियोगी छात्र संघर्ष अगर बात की जाए अभ्यर्थियों के माध्यम से बताया जाता है कि अगर बात की जाए शिक्षण संस्थानों में अध्यापन का कार्य प्रभावित हो रहा है, सरकार जब नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठित करना ही है तो देरी क्यों की जा रही है। प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से मांग करके कहीं ना कहीं आंदोलन करने की चेतावनी भी दी गई है, जिससे कि सरकार टीजीटी पीजीटी के साथ में LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर भी अब डिसीजन ले सके। इन्हीं तमाम मांगों को लेकर यहाँ पे अभ्यर्थियों के माध्यम से कहा गया है कि रिक्त पदों की संख्या तो बढ़ गई है, लेकिन भर्ती जहाँ थी वहीं की वहीं अभी अटकी हुई है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की वजह से। इसी के साथ अगर बात कर लीजिए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है टीजीटी में फर्जी चयनित कुछ अभ्यर्थी फरार। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टीजीटी पीजीटी के अंदर जांच जारी है और जिनको गलत तरीके से नौकरी दी गई है उनकी जांच की जा रही है। इसी के चलते जब से जांच शुरू हुई है उसी के बाद से अब जो कहीं ना कहीं अभ्यर्थी फरार होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसकी जानकारी आपके सामने है। 2013 का ये मामला है। इसी के साथ अगर बात की जाए पुलिस में अब जो 20% महिलाओं को आरक्षण दिया जाएगा, यानी कि अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की भर्तियों में 20% सीटों पर महिलाओं के लिए रिजर्व कर दी जाएंगी। और ऐसा कई अलग-अलग राज्यों के अंदर देखने के लिए मिलता भी है, जहां पर बड़ी संख्या में सीटें रिजर्व की जाती हैं। अभी हाल ही में आप सभी ने बिहार में भी देखा था, वहाँ पे बहुत बड़ी संख्या के अंदर महिलाओं के लिए सीटें रिजर्व कर दी जाती हैं। फिलहाल इससे महिलाओं को फ़ायदा भी होता है, लेकिन कंपटीशन और ज़्यादा बढ़ जाता है बॉयज़ के लिए। लेकिन मैं इसको लेकर बस एज ए जानकारी आपको दे रहा हूँ, आपकी राय क्या है वो कमेंट करके बताएं। अच्छी चीज़ें महिलाओं को आगे लाया, लाया जाना चाहिए हर फील्ड के अंदर। और अब यहाँ पुलिस की बात की जा रही है तो 20% जो सीटें हैं वो महिलाओं के लिए रिजर्व की जाएंगी। इसी के साथ अगर बात कर ली जाए यूपी के 4,30,000 जो टीचर्स हैं उनको प्रशिक्षित किया जाएगा 10 दिसंबर तक, जिसमें लिखा हुआ है कि बिना प्रशिक्षण कैसे चलाएंगे फेस अटेंडेंस। नीचे लिखा हुआ है कि 4,30,000 जो टीचर्स हैं उनको 25 अक्टूबर से लेकर 10 दिसंबर तक ये अभियान चलाकर उनको यहाँ पर, अ, जो प्रशिक्षण है वो दिया जाएगा, जिसके बारे में जानकारी लिखी हुई है। क्योंकि वर्तमान में टीचर्स को जो टैबलेट हैं वो दिए गए हैं और फेस रिकग्नाइजेशन के माध्यम से उनकी अटेंडेंस लगाई जाएगी, जो कि बहुत आवश्यक है, क्योंकि कई जगहों पर टीचर्स जाते नहीं हैं, जिसका मैं बिल्कुल विरोध करता हूं। और जहां पर टीचर्स जाते हैं उनको कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि वो तो अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं, और जो ईमानदारी से नहीं कर रहे हैं उनके खिलाफ इस प्रकार के एक्शन लेना बिल्कुल सही है। Thank you for watching this video.